नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों का ऑप्शन चेन डाटा समझेंगे और अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे आज जो मार्केट में पुल बैक आया है तो वो पुल बैक क्या सस्टेन करेगा, क्या निफ्टी दोबारा से 18,700-800 के जोन में जाएगा या फिर सिर्फ ये एक कह सकते हैं जो गिरावट आई थी उसका पुल बैक है, उसके बाद मार्केट एक दो दिन बाद दोबारा से गिर सकता है। इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। बट उससे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली कहा था कि थोड़ा सा आज का दिन आप अवॉइड कर सकते हो। उसके पीछे का रीज़न मैंने आपको बताया था कि ये जो जोन है 18,350 से लेकर 18,250 का जोन, जब तक ये नहीं निकलता तब तक आपको थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन या फिर वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे निफ्टी ने मॉर्निंग में इसको क्रॉस करने की कोशिश करी, क्रॉस भी किया, बट फिर दोबारा से नीचे आके सेकंड हाफ में जब डाउ फ्यूचर, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर यूएस मार्केट या डाउ फ्यूचर या फिर आपके यूरोपियन मार्केट पॉजिटिव खुलते हैं और पॉजिटिव रिएक्ट करते हैं तो फिर आपको थोड़ा सा और मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो सेकंड हाफ में जैसे ही यहाँ पे यूएस फ्यूचर सौ सौ पॉइंट ऊपर होने हो गए, उसके बाद ही यहाँ पे कह सकते हैं निफ्टी ने 18,400 को ब्रेक किया। बैंक निफ्टी ने स्टिल अपने उसी जोन के अंदर कामकाज करता रहा जो जोन मैंने सुबह आपसे डिस्कस किया था यहाँ पे। इसीलिए आज का ट्रेडिंग सेशन मैंने अवॉइड किया था क्योंकि मैं थोड़ा सा नेगेटिव साइड पे प्ले करना ज़्यादा पसंद करूँगा, क्योंकि मार्केट काफ़ी ज़्यादा चला हुआ है और थोड़ा सा भी नेगेटिव साइड पे अगर प्रेशर पड़ा तो लेवल बहुत तेज़ी से ब्रेक होते हैं, एक अच्छा प्रॉफिट मिलता है। बाइंग साइड पे मार्केट बहुत धीरे धीरे जाता है तो उसमें ज़्यादा मज़ा आता नहीं है, सही बताऊँ तो मैं। इसीलिए मैं थोड़ा सा सेलिंग साइड पे ज़्यादा फोकस रखता हूँ और बाइंग साइड पे जब तक एक करेक्शन नहीं हो जाएगा काफ़ी अच्छा, मतलब 4-5% का करेक्शन नहीं हो जाएगा, उसके बाद ही यहाँ पे एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूँढने की कोशिश करूँगा। अदरवाइज़ मार्केट बहुत ज़्यादा, ये क्या है, ये थकाने वाला मार्केट है, मतलब आपको इसमें प्रॉफिट मिलने के चांसेस बहुत कम रहेंगे, लॉस के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहते हैं। हाँ, दो दस पॉइंट बीस पॉइंट वाले लोगों के लिए अच्छा ही है कि यहाँ पे ईज़िली प्रॉफिट मिल जाता है, बट मेरा ट्रेडिंग करने का कंसेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि मैं normally out of the money option में काम करता हूँ, तो मैं थोड़ा सा trend, एक लंबे समय के लिए trend को फॉलो करने की कोशिश करता हूँ। अगर सुबह trend बना तो वो सिर्फ सेकंड हाफ ढाई तीन बजे तक मैं अपनी पोजीशन होल्ड करना पसंद करता हूँ। बट इस मार्केट में जाहिर सी बात है आप पोजीशन होल्ड करके बैठोगे तो प्रीमियम डिके हो जाएगा और आपको out of the money option में कोई ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा नहीं। हाँ, लॉस भी नहीं होता क्योंकि अगर आप 20 30 40 रुपये का प्रीमियम खरीदते हो बैंक निफ्टी में तो उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा 10 पॉइंट 12 पॉइंट गिरेगा, बट अगर मार्केट फेवर में चला गया तो फिर आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिलता है। फिर वो आपका ट्रिपल फोर टाइम फाइव टाइम बहुत ईजिली होता है, तो एक अच्छा प्रॉफिट मिलता है। बट वो सारी चीज़ें बात की चीज़ें। अब कल क्या हो सकता है इस चीज़ को हम अंडरस्टैंड करते हैं, ठीक है। तो कल के लिए हमारे पास क्या है, सिंपल सा व्यू ये रहेगा कि देखते हैं कि यहाँ पे अभी यूएस मार्केट कैसा कामकाज कर रहे हैं। तो करेंटली अगर आप देखोगे तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में डाउ फ्यूचर करीब 100 पॉइंट ऊपर है, नैस्डैक फ्यूचर करीब 46 पॉइंट और यूरोपियन मार्केट करीब आधा आधा परसेंट ऊपर कामकाज कर रहे हैं, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आज के ट्रेडिंग सेशन में यूएस मार्केट कैसा बिहेव करता है। अगर हम देखें यहाँ पे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि एक पुल बैक यहाँ पे आ सकता है। कहाँ तक आ सकता है, अराउंड एक्सपेक्ट करिए 33,250 तक का पुल बैक आ सकता है यूएस मार्केट के अंदर, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ऊपर से गिर चुके हैं, करीब 4% के आसपास का करेक्शन देखने को मिल चुका है। तो जब तक ये 33,250 के ऊपर नहीं क्लोज देता तब तक थोड़ा सा कंसोलिडेशन यहाँ पे रह सकता है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। और अगर इसने फिर अपने लो, डे लो के नीचे फिसला तो फिर आपको यहाँ पे और दोबारा से गिरावट देखने को मिल सकती है, ठीक है। अब हम ये समझते हैं कि यूएस मार्केट में थोड़ा सा पॉजिटिव टू कंसोलिडेशन का मूव रह सकता है, तो हम उसके अकॉर्डिंग अपनी Strategy को प्लान करते हैं। तो करेंटली अगर हम ऑप्शन चेन डाटा को अगर हम देखें यहाँ पे तो क्या दिख रहा है, जो मॉर्निंग में शॉर्ट स्ट्रेडल बने थे अठारह तीन सौ में, उसमें क्या हुआ है, कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशंस को यहाँ पे हल्का किया है, यानी शॉर्ट कवरिंग का सहारा थोड़ा सा मार्केट को मिला है। अठारह तीन सौ के पुट पे करीब 87 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, अठारह चार सौ के पुट पे करीब 64 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, अठारह चार सौ के पुट कॉल पे करीब 72 और पुट पे 64 का। अठारह पाँच सौ की पे अगर बात करें तो हमारा 64 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट पे कितना है, 20 लाख का, ठीक है। हम ऑलरेडी अठारह चार सौ के ऊपर क्लोज हुए हैं, तो यहाँ पे अगर देखोगे तो 72 लाख का ओपन इंटरेस्ट काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट है। तो यहाँ पे ऊपर की साइड पे आपको थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग या फिर थोड़ा सा प्रेशर फील करने को यहाँ पे देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर, ठीक है। शॉर्ट कवरिंग अगर हम अच्छी खासी बात करें वो आएगी 18,500 के ऊपर सस्टेन होने पे। 18,500 के ऊपर अगर ये सस्टेन कर जाता है देन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये जो शॉर्ट्स बने हुए हैं ये कवर हो सकते हैं। हालांकि इतना बड़ा डाटा नहीं है बट फिर भी यहाँ पे थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग की मदद यहाँ पे देखने को मिल सकती है, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को देखते हैं तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ आती है, आधे घंटे का चार्ट मैं लगाता हूँ यहाँ पे। और अगर हम सबसे पहले देखें तो अपने नए लाइफ टाइम हाई के आसपास से हम एक trend लाइन खींचने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये trend लाइन है, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं ये इस लेवल तक ये पुल बैक कर सकता है, बट प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम है ये लेवल जो कि है आपका 18,525 का, जहां से एक शार्प सेलिंग हमें देखने को मिली थी एक्सपायरी के दिन, ठीक है। तो हो सकता है ये इस तरीके से यहाँ पे धीरे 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 ये मूव करे और फिर यहाँ से ये दोबारा से नेगेटिव price action बनाने लग जाए, क्योंकि निफ्टी का जो price action है अगर आप देखोगे तो डे चार्ट पे नेगेटिव बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्योंकि अगर आप यहाँ पे समझोगे तो ये देखो यहाँ से ये पूरा एक फॉल आया, फिर ये पुल बैक और फिर ये फॉल। इसने अपने प्रीवियस लो को ब्रेक किया है, अब ये दोबारा से पुल बैक दिखा रहा है। तो हो सकता है ये यहाँ कहीं जाके फिर दोबारा से ये फॉल दिखा सकता है। तो कहीं ना कहीं ये जो लेवल होगा ना, इसके अंदर मार्केट टाइम पास करने की कोशिश करेगा। और अगर ये ब्रेकआउट देता है तो जाहिर सी बात है फिर हम दोबारा से नए लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ सकते हैं, और अगर नहीं देता तो दोबारा से हम नीचे जा सकते हैं। ऊपर ब्रेकआउट देने के चांसेस बहुत कम रहेंगे। क्यों रहेंगे उसके पीछे मैं आपको रीज़न बताता हूँ। अगर ब्रेकआउट आएगा भी तो वो बहुत ही फ्रीक्वेंट आएगा, मतलब मार्केट तुरंत इमीडिएटली ऊपर जाएगा और फिर सेलिंग आपको देखने को मिल सकती है। क्योंकि अब आपके पास क्या है, थोड़ा सा एक तो वॉल्यूम कम होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि हॉलीडेज़ का सीज़न स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से आपको पता है कि तेईस चौबीस तारीख के बाद से यहाँ पे एफ I S भी नॉर्मली छुट्टी मनाते हैं और इंडियन ट्रेडर्स भी जो लोग न्यू ईयर पे इधर उधर घूमने जाते हैं या क्रिसमस वगैरह पे, तो एक लॉन्ग यहाँ पे हॉलीडे प्लान कर लेते हैं लोग। फिर दो तीन तारीख के आसपास से वॉल्यूम बढ़ता है। तो जब तक हम दो तीन तारीख के आसपास जाएंगे तो होगा क्या कि बजट का पूरा कह सकते हैं प्री मार्केट रैली होती है जो बजट की, वो होगी, फिर करेक्शन होगा, तो थोड़ा सा वॉलेटिलिटी आपको ज़्यादा देखने को मिल सकती है। तो कहीं ना कहीं आपको ध्यान इसी चीज़ का रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं दोबारा से आपको आधे घंटे के चार्ट पे ले चलूँ तो यहाँ पे आप देखो, जाहिर सी बात है ये लेवल सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और अगर इसको ऊपर जाना है तो ये भी लेवल सबसे इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि ये लेवल इसलिए इम्पॉर्टेंट है अठारह हज़ार चार सौ चालीस का, क्योंकि लास्ट टाइम इसने इसी लेवल के आसपास ब्रेकआउट देके यहीं पे मल्टीपल सपोर्ट लिए थे, ठीक है। तो इस लेवल पे आपको फोकस ज़रूर रखना है। तो ये जो चैनल है ना अठारह हज़ार चार सौ चालीस से लेकर अठारह हज़ार पाँच सौ का, इस चैनल के अंदर ये थोड़ा सा वॉलेटाइल या थोड़ा सा कामकाज कर सकता है एक दो ट्रेडिंग सेशन, ठीक है। और अगर इसको ये नहीं क्रॉस कर पाता है, स्टिल रेजिस्टेंस फेस करता रहता है, तो जाहिर सी बात है फिर ये दोबारा से अपने डे लो के टारगेट की तरफ आ सकता है, जो कि है अठारह हज़ार दो सौ पचास का, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया, यानी किसी भी रीज़न से इसको इस चैनल के अंदर से बाहर निकलना है, क्योंकि ये मल्टीपल रेजिस्टेंस है आपके पास, ये रेजिस्टेंस, फिर आपके पास अठारह पाँच सौ रेजिस्टेंस, अठारह पाँच सौ निकलेगा तो अठारह पाँच सौ बीस रेजिस्टेंस, देन उसके बाद आप अठारह हज़ार छः सौ के पास जाओगे, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। बैंक निफ्टी को देख लेते हैं, क्योंकि बैंक निफ्टी में क्या है कि अच्छी खासी रैली हो चुकी है बैंक निफ्टी में, और बैंक निफ्टी ने फर्स्ट करेक्शन यहाँ पे दिखाया है। तो मैंने आपको एनालिसिस में जो वीकली एनालिसिस थी उसमें मैंने आपको क्लियरली बताया था कि ये फर्स्ट आपका सेल ऑफ है, अब ये पुल बैक आएगा। तो ये हमें पुल बैक देखने को मिल गया। अब ये पुल बैक कितना एक्सटेंड होता है, मोस्ट प्रोबेबली इस लेवल तक ये एक्सटेंड हो सकता है। देन दोबारा जब ये सेलिंग पे आएगा ना तो हम थोड़ा सा एग्रेसिव होकर सेलिंग करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि फोर्टी थ्री थाउजेंड काफ़ी दिन से ये होल्ड कर रहा है। अगर ये ब्रेक होता है तो फिर जाहिर सी बात है कि आपको एक 700 से 800 पॉइंट का करेक्शन बहुत फास्ट देखने को मिलेगा। जब भी ये ध्यान रखिए 43,250 के नीचे जब भी ये निकलता है ना, आप थोड़ा सा एग्रेसिव प्लान करिएगा और ख़ासकर अगर एक्सपायरी वाले दिन अगर ऐसा होता है तो तो फिर आप समझ लीजिए आपका जैकपॉट रेट लग सकता है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। 15 मिनट टाइम फ्रेम में अगर हम देखें तो आज के रेजिस्टेंस सेम रेजिस्टेंस है, ठीक है, इसी लेवल के आसपास ये कामकाज कर रहा है। ओके, अब अगर ये ऊपर निकलता है तो जो नेक्स्ट टारगेट है इसके लिए वो है आपका 43,600 का। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर इसके ऊपर ये क्लोज देना स्टार्ट कर देगा तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये इस लेवल तक जा सकता है जो कि अराउंड है 43,900 का। ठीक है, बट इसको इसके लेवल के ऊपर सस्टेन करना चाहिए, यानी 43,600 के ऊपर हम एक बार बाय करेंगे, टारगेट हमारे पास 43,750 और 43,900 का यहाँ पे टारगेट रहेगा। ठीक है, नीचे आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर हम समझें तो जाहिर सी बात है ये लेवल इंपॉर्टेंट है। ठीक है, 43,233 का, यानी 43,200 के नीचे अगर ये 5 मिनट की कैंडल क्लोज देता है तो हम शॉर्ट करेंगे, टारगेट हमारे पास है 43,090 का। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। थोड़ा सा अब ये मार्केट तो टाइम पास कर सकता है, तो थोड़ा सा आप या तो ट्रेड अवॉइड कर सकते हो या फिर थोड़ा सा कम quanity में कामकाज कर सकते हो, जैसा कि आज का मैंने आपको प्लान बताया था। ग्लोबल सिचुएशन करेंटली दिख रही है कि थोड़ी सी पॉजिटिव दिख रही है, क्योंकि डाउ फ्यूचर 110 पॉइंट और नैस्डैक फ्यूचर करीब 56 पॉइंट और यूरोपियन मार्केट करीब आधा परसेंट ऊपर कामकाज कर रहे हैं। यहाँ पे कोई फर्दर रैली नहीं देखने को मिली है, जैसे ये खुले थे वैसा ही कामकाज कर रहे हैं। तो अगर ये यहीं पे सस्टेन रहते हैं तो अलग बात है, अगर ये और रैली दिखाते हैं तो डाउ फ्यूचर थोड़ा सा और ऊपर जा सकता है, क्योंकि यूरोपियन मार्केट के खुलने के बाद ही डाउ फ्यूचर रिकवर होता रिकवर हुआ था, उससे पहले वो फ्लैट सा कामकाज कर रहा था। ठीक है, तो ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट आपको यहाँ पे समझ में आ गए होंगे। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।